Hello kids, welcome to Magnet Brains. मैं हूं चांदनी दिनानी और अब हम पढ़ने वाले हैं A Busy Month में बर्ड्स फीट और बर्ड्स बीक के ऊपर। बर्ड्स फीट यानी जो बर्ड्स के पैर होते हैं वो हर बर्ड के डिफरेंटली डिजाइंड होते हैं, अलग तरीके से बने होते हैं। क्यों, वो अभी हम देखेंगे। और फिर हम यही चीज़ देखेंगे बर्ड्स बीक में, यानी जो बर्ड्स की चोंच होती है वो भी बहुत अलग-अलग तरीके की होती है। तो हम पहले देखते हैं birds feet. To swim in water, यानी कुछ बर्ड्स के जो फीट होते हैं, जो पैर होते हैं, वो किस लिए डिजाइंड होते हैं? ताकि वो पानी में बहुत इजीली तैर सकें। जैसे जो डक्स होती हैं वो पानी में क्या तैरती हैं और वॉक भी करती हैं पानी पे, तो उनके पैर कैसे होनी चाहिए जो उनको मदद करे स्विम करने के लिए। तो ऐसे पैर होते हैं वेब्ड फीट। इन्हें क्या बोलते हैं? वेब्ड फीट। और वो कुछ इस तरीके के दिखते हैं, जैसे अगर हम देखें तो इस बर्ड के जो पैर हैं वो वेब्ड फीट हैं, जो कैसे डिजाइंड होते हैं ताकि जब ये पानी में स्विम करें या वॉक करें किसी भी छोटे से पानी वाटर बॉडी पे, तो उनको उसमें हेल्प हो। तो इस तरीके के पैर होते हैं कुछ बर्ड्स के जिन्हें पानी में तैरना होता है। तो पहला क्या देखा हमने, ऐसे feet which help to swim in water. Next feet होते हैं to hold the tree branches, यानी जो बर्ड्स पे-, पेड़ों पे रहती हैं, ट्रीज पे रहती हैं, वो जो है पेड़ की जो ब्रांच होती है उसे बहुत अच्छे से पकड़ पाए, जो पेड़ की टहनियाँ होती हैं उनको बहुत अच्छे से पकड़ पाए, और जब उस पे बैठी हो बर्ड्स तो वो गिर ना जाए। क्यों? क्योंकि अगर उनके पैर जो हैं वो अच्छे से नहीं पकड़ पाएंगे ट्री ब्रांचेस को तो वो गिर जाएंगी। इसीलिए उनके पैर कैसे डिजाइंड होते हैं कि साइड में दो फिंगर्स और सामने दो फिंगर्स, यानी कि जिस तरीके से वो ब्रांच को हर जगह से बहुत अच्छे से पकड़ पाए। तो जो बर्ड्स जिन्हें पैर, जो पेड़ की टहनियाँ होती हैं, जो ट्री ट्रंक्स होते हैं, उनको पकड़ने में हेल्प चाहिए होती है, तो उनके फीट जो है वो बहुत अलग होते हैं। अगर ये फीट जो है पानी में रहने वाली बर्ड्स के होते तो वो तैर पाती क्या? नहीं, उनके लिए तैरना इजी नहीं होता। सिमिलरली जो ट्री को पकड़ने के लिए पेड़ चाहिए, उनके पास जो पैर चाहिए उन्हें, वैसे अगर वेब्ड फीट होते हैं उनके पास जो स्विमिंग के लिए हेल्प करते हैं, तो ये पेड़ों को ढंग से नहीं पकड़ पाती। तो हर बर्ड के जो फीट हैं वो इसीलिए डिफरेंटली डिजाइंड है क्योंकि वो अलग-अलग जगहों पे रहते हैं और उनके जो नीड्स हैं, जो ज़रूरतें हैं, वो भी अलग-अलग होती हैं। कुछ बर्ड्स को पानी में स्विम करने के लिए ईजी फीट चाहिए, किसी किसी को ट्री ब्रांचेस को अच्छे से होल्ड करने के लिए। नेक्स्ट फीट कौन से होते हैं? To catch the prey what it hunts, यानी कि जो बर्ड्स अपना शिकार पकड़ती हैं उनको ऐसे पैर चाहिए कि वो जब अपना शिकार पकड़े तो शिकार जो है बहुत अच्छे से पकड़ पाए और वो गिर ना जाए। फॉर एग्जाम्पल जो चील होते हैं, वल्चर्स होते हैं, ईगल्स होती हैं, उनके पैर कैसे होते हैं? कुछ ऐसे नुकीले नाखून टाइप्स। तो वो क्या करते हैं, जैसे ही अपने शिकार को, जिसे हम प्रे कहते हैं, उस प्रे को, शिकार को पकड़ते हैं तो जो प्रे है वो उनकी मजबूती से पकड़ में आ जाता है और वो उसको पकड़ के उड़ जाते हैं। तो क्या हुआ, इस फीट की वजह से उनको हेल्प मिली अपने प्रे को पकड़ने में। टू क्लाइंब द ट्री, अब कुछ कुछ बर्ड्स होती हैं जिन्हें पेड़ पे चढ़ने के लिए फीट की ज़रूरत पड़ती है, तो उनके फीट कुछ ऐसे दिखते हैं जैसे कि एक वुड पैकर के हम फीट देखें तो वो कुछ इस तरीके से डिजाइंड होते हैं, तो उसकी मदद से वो ट्री ट्रंक या पेड़ को जो है बहुत इजीली जो है पकड़ के उस पर क्लाइंब कर पाते हैं और गिरते नहीं हैं। तो हर बर्ड के जो फीट हैं वो इसीलिए डिफरेंट है क्योंकि किसी को पानी में स्विम करने के लिए हेल्प चाहिए, किसी को अपना प्रे या शिकार पकड़ने के लिए हेल्प चाहिए, तो किसी को पेड़ की जो टहनियाँ होती हैं, जो ट्री ट्रंक्स या ब्रांचेस होते हैं उनको पकड़ने के लिए हेल्प चाहिए, तो कुछ बर्ड्स को अपने ट्रीज पे क्लाइंब करने के लिए ऐसे फीट चाहिए होते हैं जो उनको इजीली क्लाइंब करने में मदद कर पाएं। To walk on the land, और कुछ बर्ड्स होते हैं जो धरती पे जो है वॉक करते हैं तो उनके फीट जो है वो अलग तरीके से डिजाइंड होते हैं, उनके लंबे लंबे पैर और फिर उनके टोज होते हैं जिसकी मदद से वो इजीली लैंड पे वॉक कर पाते हैं। तो कुछ बर्ड्स जैसे फ्लैमिंगोज हो गई, उनके पैर कुछ ऐसे ही दिखते हैं जिसकी मदद से वो बहुत इजीली लैंड पे वॉक कर पाते हैं। अब हम देखेंगे कुछ birds beak according to the food. जैसे बर्ड्स फीट जो थे उनको किस जगह पे चलना है, किस चीज के लिए जरूरत है, वैसे उनकी फीट यानी पैर डिजाइन थे। अब कुछ बर्ड्स होते हैं जिनकी चोंच या बीक जो होती है वो क्या खाते हैं उस पे बेस्ड होती है और उस पे डिजाइंड होती है। जैसे पहले to tear and eat meat. अब वो बर्ड्स जो मांस खाते हैं, जो मीट खाते हैं, तो उनको ऐसी चोंच चाहिए जिससे जो मीट है उसको वो बहुत इजीली टीयर कर पाए, फाड़ पाए एंड ईट, और फिर उसको अच्छे से चबा भी पाए। तो उनकी बीच कुछ ऐसी बीक होती है, आगे से जो है देखिए बहुत नुकीली शार्प है। इससे क्या होगा, जो मीट होगा उसको ये इजीली उसमें जो है ऐसे हुक की तरह अपनी बीक डाल पाएंगे और फिर उसको खींचेंगे तो वो टीयर भी हो जाएगा, तो इजीली वो मीट को जो है खा पाएंगे। तो इनको कैसी बीक चाहिए, इनको ऐसी चौड़ी और फिर सामने से नुकीली जो है बीक की ज़रूरत पड़ती है। To make holes in the wood and trunks. हमने क्या देखा था कि कुछ बर्ड्स जैसे वुड पैकर क्या करते हैं, वो जो पेड़ होता है उसकी लकड़ी में अपनी चोंच की मदद से एक होल बनाते हैं, एक गड्ढा बनाते हैं और उसमें अपना नेस्ट बनाते हैं। तो इनको क्या चाहिए, इनको लकड़ी में होल करने जैसी बीक यानी चोंच चाहिए ताकि वो इजीली उसमें होल कर पाए। तो इनकी कैसे होती है, एक बहुत लंबी नुकीली जो है बीक होती है जिसकी मदद से वो ट्री में बहुत इजीली होल या गड्ढा बना पाते हैं। तो बीक्स जो है वो पहली हमने देखी जो क्या कर पाए, मीट को टीयर करके खा पाए वैसी बीक। दूसरी जो ट्री ट्रंक में इजीली जो है होल बना पाए। नेक्स्ट है to suck nectar from flowers. अब कुछ बर्ड्स होती हैं, फॉर एग्जांपल हमिंग बर्ड, वो क्या करती है, फूलों का रस लेती है, यानी उसका खाना क्या होता है, फूलों का रस। तो उसको सक करने में, चूसने के लिए फूलों के रस को उसकी चोंच जो है वो कुछ ऐसी लंबी नुकीली होती है। फॉर एग्जाम्पल जब हमको लिक्विड सक करना होता है, हम क्या यूज करते हैं, एक स्ट्रॉ। वैसे ही इनकी बीक होती है जिससे बहुत ईजीली ये नेक्टर को सक कर पाती हैं। तो कुछ बर्ड्स जिन्हें फूलों का रस सक करना होता है वो ऐसी बीक वाली होती हैं। To find insects and worms from mud and shallow water. अब कुछ बर्ड्स होती हैं जो या तो पानी में से या फिर मिट्टी में से कीड़ों को ढूंढकर उसे खाते हैं। तो इनकी बीक कुछ ऐसी होती है बहुत लंबी, ताकि ये पानी के अंदर जा पाए और मिट्टी के अंदर अपनी चोंच डालें तो बहुत इजीली वॉर्म्स को निकाल के खा पाए। जैसे पानी जो है वो बहुत गहरा है तो इनकी छोटी सी चोंच होगी तो क्या होगा, अगर इतनी सी चोंच होगी तो पूरा फेस इनको अंदर डालना पड़ेगा, तब जाके इनको कोई इंसेक्ट्स खाने को मिलेंगे, तो वो बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा। तो इनकी बीक ऐसी डिजाइंड होती है जो बहुत लंबी होती है, ताकि जब वो पानी में अपनी चोंच या बीक डाले तो उनको बहुत इजीली इंसेक्ट्स मिल पाए। उसी तरीके से जो मिट्टी होती है उसमें भी अपनी ये चोंच जब अंदर तक डालते हैं, जहाँ पे इंसेक्ट्स होते हैं वहाँ से उनको पकड़ के ये खा पाते हैं। तो कुछ बर्ड्स जिनको कीड़े मकोड़े कहाँ से मिट्टी यानी मड और शैलो यानी गहरे पानी में से ढूंढनी पड़ती है, उनकी बीक कुछ ऐसी डिजाइंड होती है। To break and crush seeds. अब कुछ बर्ड्स होते हैं जो क्या खाते हैं, दाने खाते हैं, तो उनको तोड़ने में क्या लगती है, बहुत मेहनत, क्योंकि दाने या नट्स वगैरह हो गए वो बहुत सख्त होते हैं, सॉलिड होते हैं, तो उनको तोड़ के खाने के लिए कुछ बहुत ही स्ट्रॉन्ग और ब्रॉड मोटी सी बीक चाहिए होती है। तो जैसे हम कभी हेन को देखें, मुर्गे को देखें, तो उसकी भी कुछ ऐसी ही चोंच या बीक होती है जिसकी मदद से वो जो दाने हैं उनको अपनी चोंच से तोड़ पाते हैं और उनको जब खाते हैं तो मुंह में उनको क्रश कर पाते हैं। तो अगर उनको ब्रेक या क्रश सीड्स यानी ये उनका खाना है कि उनको दानों को, बीज को, नट्स को बहुत अच्छे से तोड़कर और क्रश करके खाना है, तो वो क्या करते हैं, उनके पास ऐसी बीक होती है जो उनको बहुत इजीली ये हेल्प करती है कि आप अपने सीड्स जो है ब्रेक और क्रश करके खा पाएँ। फिर है to cut and eat many kinds of food. अब कुछ कुछ बर्ड्स होते हैं जिनको अलग-अलग तरीके के खाने, यानी उनका खाना फिक्स नहीं होता कि उनको वॉर्म्स ही खाने हैं या उनको, अ, सीड्स ही खाने हैं, तो उनको क्या करना होता है, जो अलग-अलग तरीके के खाने होते हैं जो उनको खाना है उस वक्त या उनको जो मिल जाता है बर्ड्स को, उसको अच्छे से फाड़ के या टीयर करके खा पाए, कट कर पाए, तो उसके लिए उनके पास अलग तरीके की बीक होती है जो नॉर्मली हम बहुत सी बर्ड्स में देखते हैं। फॉर एग्जांपल अ क्रो, एक कौवे में एक ऐसी बीक होती है जिसकी मदद से वो कोई भी खाने को कट करके उसको इजीली खा सकते हैं। तो ये सबसे कॉमनली हमको बीक जो है देखने को मिल जाती है। तो इस वीडियो में हमने देखा कि every bird has a different kind of feet and a different kind of beak, यानी हर बर्ड के जो पैर होते हैं वो डिफरेंटली डिजाइंड होते हैं और उनकी चोंच या बीक भी जो है वो बहुत डिफरेंटली डिजाइंड होती है। पैर कैसे डिजाइंड होते हैं, जिससे उनको जहां वो रहते हैं वहां चलने में, स्विम करने में हेल्प हो पाए, अपने प्रे, अपने शिकार को पकड़ने में हेल्प मिल पाए या पेड़ पे चढ़ने की हेल्प मिल पाए। और जो बीक्स होते हैं वो उनके खाने पे डिपेंड करते हैं कि वो किस तरीके के खाना खाते हैं, उस पे बेस्ड उनकी चोंच होती है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम और भी ऐसी ही बातें डिस्कस करेंगे इन द Busy Month. तब तक आप अपना ध्यान रखिए और क्लास 4 से 12 तक के नोट्स के लिए आप magnet brains डॉट कॉम पे विजिट कर सकते हैं। Thank you so much for watching. Bye.